नमस्कार किसान भाईयों देख सकते हैं ये किसानों की क्या हालत है जो लोग किसानों को अन्दाता कहने में कहते हैं कि किसानों को हम अन्दाता क्यों कहें वो हमसे पैसा लेके देता है वो अन्दाता कहे का जो लोग किसानों को अन्दाता कहने में इतराज करते हैं उनको ये वीडियो जुरूर देखना चाहिए यह है इसलिए अंदाता छे महिने की फसल और उसकी वो देखरे करता है कि छे महिने बाद फसल होगी उसके बाद उसके बड़े-बड़े सपने होते हैं कि उसको पूरा करेंगे पर जब इस तरह से कुदरत का कहर पड़ता है तो फसल धरी की धरी रह जाती है अब इस समय जो धान की फसल हो पूरी तरह से त्यार है पकी हुई है पर यह है बिना समय की हो रही बारिस का यह कहर है यह चारो तरफ बारिस का पानी भरा हुआ है नदी नाले फुल हो चुके हैं और यह पानी जो है आ रहा जिसकी वजह से फसले पूरी दिन लग जाएंगी तब तक जो फसले हैं पूरी तरह से पानी के वज़ा से परभावित हो जाएंगी, खराब हो जाएंगी. जो लोग किसानों को कहते हैं कि यह दाता नहीं है, किसानों पे गल्ट कमेंट करते हैं, वो अपनी आँखे खोल के अची तरह से देख लें. किसान ये छे महिने की फसल को देखता है उसके बाद इतना नुकसान हो जाने के बाद फिर भी सबर कर लेता है किसी के दस रुपए गिर जाते हैं वो उस पचा नहीं पाता कि मेरे दस रुपए गिर गए है किसान अपनी लाखों की जो फसल है उसको फिर भी सबर कर लेता है और बहुत सारे जो अपने आपको ग्यानी बनते हैं बैट के कमेंट करते हैं कि किसान को अनदाता क्यों कहें वो हमसे पैसा लेता है हम उसको अनदाता क्यों कहें तो ये है अनदाता का सली रूप जरा ध्यान कर दीजिएगा नहीं एच लगए तो डिसलाइक कर दीजिएगा धन्यवाद